नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल में। तो दोस्तों, लेवल टू के अभ्यर्थियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। ये खुशखबरी उन लोगों के लिए है जिन्होंने अनिवार्य सब्जेक्ट तीन सालों तक पढ़ा है और उसे पास किया है, और उसने अगर इस रीट भर्ती परीक्षा में पेपर दिया है और वे पास हैं तो उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। जैसे दोस्तों, अनिवार्य सब्जेक्ट जैसे हिंदी है, अंग्रेजी है, उन्होंने इसको साहित्य के रूप में या लिटरेचर के रूप में नहीं पढ़ा है, ओनली फॉर कंपलसरी सब्जेक्ट के रूप में पढ़ा है। ये अदर स्टेट्स में ज़्यादा है, राजस्थान में तो ऐसा नहीं है। अनिवार्य सब्जेक्ट एक साल ही आपको उसको पास करना होता है। लेकिन जिन लोगों के कंपलसरी सब्जेक्ट है उसको तीन सालों के रूप में पढ़ा है, उसे लिटरेचर के रूप में नहीं पढ़ा है, उन लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। उन्हें इस वर्तमान में चल रही रीट मुख्य भर्ती परीक्षा में शामिल करने का आदेश हाईकोर्ट ने दिया है। आइए मैं आपको बता देता हूं। और उससे पहले दोस्तों, जैसे बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो अदर स्टेट्स के हैं, वो मुझसे कमेंट करके पूछते हैं, सर हमने तीन सालों तक अंग्रेजी को अनिवार्य सब्जेक्ट के रूप में पढ़ा है, क्या हम राजस्थान की भर्ती परीक्षा में शामिल हो सकते हैं या नहीं हो सकते? तो उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी, हाईकोर्ट ने आप लोगों को शामिल कर दिया है इस भर्ती परीक्षा में। देखिए क्या है खबर, लेवल टू में अनिवार्य विषय उत्तीर्ण अभ्यर्थी भी शामिल। हाईकोर्ट ने स्नातक में तीनों वर्ष अनिवार्य विषय उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को राहत देते हुए तृतीय श्रेणी अध्यापक भर्ती लेवल टू में शामिल करने का आदेश दिया है। जस्टिस अरुण भंसाली ने मधुबाला व अन्य की याचिकाओं निस्तारित करते हुए तीन वर्षीय अनिवार्य स्नातक डिग्रीधारी अभ्यर्थियों को वर्तमान में जारी तृतीय श्रेणी अध्यापक भर्ती लेवल टू के पद के लिए पात्र मानते हुए मेरिट के अनुसार नियुक्ति प्रक्रिया में शामिल करने का आदेश दिया है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी पास हैं डबल्स के अंदर और आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन भी हो चुके हैं और आपका ये सब्जेक्ट था अनिवार्य और हाईकोर्ट ने आदेश दे दिया कि अब आप इस भर्ती परीक्षा में नियुक्ति के पात्र हैं, आपको नियुक्ति मिलेगी, ज्वाइनिंग आप लोगों को मिलेगी। तो ये उन लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि जैसे यूपी है और है, वहाँ पर क्या है कि अनिवार्य सब्जेक्ट को तीन सालों तक पढ़ाया जाता है, ना कि लिटरेचर। जैसे अंग्रेजी, कई कैंडिडेट से अंग्रेजी के थे जिन्होंने मुझसे पूछा था। तो ये आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है और ये खबर अपने मित्रों तक जरूर पहुंचाएं जो इस भर्ती परीक्षा में इस प्रकार का कोई कैंडिडेट्स हैं तो उसे भी इस भर्ती परीक्षा में फायदा मिल सके। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। इसी प्रकार की जानकारी के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।